दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है साइमन और इस वीडियो में मैं आपको step by step दिखाऊँगा कि आप अपनी पहली Google ad campaign कैसे setup कर सकते हैं बिना time waste किये चले शुरू करते हैं पहले step is ads.google.com परचाना है आपको यह आपको यहाँ पर start now button पर click करना है आप यहाँ पर अपने already existing Google account को use करके या एक नए account को create करके अपना Google ads account बनाएंगे account में login करने के बाद हम यहाँ पर आएंगे और switch expert mode पर click करेंगे ताकि हमें अपनी campaign के लिए सारे option मिले हैं यहाँ आपने पिलकुल सही सुना दोस्तों और साथ ही मैं आपको बता दूँ यहाँ पर हम create a campaign without a goals guidance पर click करेंगे क्यूंकि हम अपने campaign को पूरी तरह से control करना चाहते हैं यहाँ पर हम अपने campaign का type select करेंगे इस video में हम एक simple search campaign बनाएंगे इसमें text ads होंगे जब लोग Google पर कुछ specific keyword type करेंगे हम यहाँ वापस जाएंगे और search पर click करेंगे अब हमें define करना है कि हम अपनी campaign से कैसा research चाहते हैं मेरे example के लिए मैं लोगों को एक offer के साथ एक specific landing page पर भीशना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर website visit पर click करूँगा और अपना URL पेस्ट करूँगा फिर मैं continue पर click करूँगा in campaign setting में हमें सबसे पहले अपने campaign को एक नाम देना है मैं इसका नाम दे रहा हूँ search campaign version 1 इसके बाद हम search network और display network को untrick कर देंगे क्योंकि शुरुआत में हम चाहते हैं कि हमारी ad के वल Google search engine पर दिखे किसी और network पर नहीं अब हम इसे scroll करते हैं और show more setting पर जाते हैं यहाँ पर हम अपने campaign के लिए start और end date लगा सकते हैं तो अगर आप अपने campaign specific time के लिए run करना चाहते हैं तो आप उसे यहाँ पर set कर सकते हैं हमारे पास ad schedule भी है तो अगर आप अपने ad को किसी specific day या specific time run करना चाहते हैं तो आप उस time को भी यहाँ पर set कर सकते हैं अब हम लोग targeting और audience segment पर जाते हैं locations के अंदर आप define करेंगे कि आपकी ad किस location पर दिखेगी यहाँ पर by default United Kingdom है अगर मैं United States के लोगों को कुछ बेचना चाहता हूँ तो मैं यहाँ जाओंगा enter another location पर click करूँगा और फिर यहाँ पर United States type करूँगा मैं United States पर click करूँगा और मेरी ad केवल United States में दिखाई देगी इसके बाद हम यहाँ location पर आएंगे target के अंडर हम इसे presence और interest में presence में change करेंगे वरना आपकी add-on लोगों को भी दिखेगी जिनको उस location में interest होगा इसका कोई sense नहीं बनता जी हाँ आपने फिलकुल सही सुना दोस्तों I hope आपको सब समझ में आ रहा होगा and अब languages पर चलते हैं यहाँ पर आप अपने customers की language use कर सकते हैं जो की हमारी add की भी language होगी हम audience segment को skip करके सीधा budget और bidding पर जाएंगे budget के अंदर सबसे पहले हम use करेंगे कि हम अपनी add के लिए Google को किस currency में pay करना चाहते हैं and example के लिए अगर आप United States में रहते हैं तो आप US dollar use करेंगे यहाँ पर हम अपना average daily budget set कर सकते हैं मैं इसे $10 रखूँगा इसका मतलब यह है कि एक महिने में average मैं किसी भी दिन $10 से ज़्यादा खर्च नहीं करूँगा कभी-कभी मैं $10 से थोड़ा ज़्यादा खर्च कर लूँगा कभी मुझे थोड़ा कम भी करना पड़ेगा लेकिन पूरे महिने का जो average होगा वो एक दिन में $10 से ज़्यादा नहीं होगा फिर bidding के अंडर हम इसे focus on clicks पर set करेंगे क्योंकि अभी हमारे पास हमारे accounts में कोई data नहीं है थोड़े time के बाद जब आपने conversion tracking install कर ली हो और आपके पास कुछ data हो तब आप इसे optimize for conversion में change कर सकते हैं हम per click bid limit की maximum cost पी set करेंगे यह maximum वो amount होगा जो हमें एक click के लिए pay करना होगा इसका मतलब यह नहीं है कि आपको इतना pay करना होगा लेकिन आपको कभी इससे ज़्यादा pay नहीं करना होगा मैं इसे two dollars set कर देता हूँ I hope आपको सब समझ में आ रहा होगा इसके बाद हम add extension पर चाहेंगे add extension आपके add पर कुछ additional link और text होते हैं जिससे आपके add थोड़ी बड़ी और google पर realistic हो जाती है आम तोर पर इससे आपको ज्यादा click through rate मिलता है इससे google add में काफी मदद मिलती है तो मैं recommend करूँगा कि आप an add extension को set up कर ले इसलिए मैं side link extension को जरूर set up करूँगा यह links हैं जो आपकी website के अलग-अलग pages तक ले जाएंगे यहाँ पर call out extension भी set up कर सकते हैं जिसमें कुछ additional benefits list करने होंगे जो यहाँ सही सुना आपने यहाँ पर फिर structured snippet कुछ specific business के लिए phone number भी add किया जा सकता है तो आप call extension add कर सकते हैं या फिर आप यहाँ दिएगा extension को भी देख सकते हैं जो अलग-अलग business के लिए फायदा मत हो सकते हैं अगर आप अभी के लिए यह सब नहीं करना चाहते हैं तो परिशान नहों आप इन सब को बाद में add create करने के बाद set कर सकते हैं अब save and continue पर click करते हैं यहाँ पर हम अपने add group setup करेंगे और इस तरह से करेंगे कि हर specific add group के लिए हम अपने customer के एक specific intention को target करेंगे मैं ऐसे लोग को target कर सकता हूँ जो की responsive benefit देख रहे हो दूसरे add group के लिए मैं ऐसे लोग को target कर सकता हूँ जो एक booking website देख रहे हो इस तरह से हर add group के लिए हम ऐसे keyword यूज़ करेंगे जो specific search intent के साथ related हो जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना दोस्तों दोस्तों चलिए अपने पहले add group के लिए हम ऐसे लोग को target करते हैं जो एक responsive benefit धूण रहे हैं तो मैं नाम को add group 1 से website plus responsive में change करतेता हूँ इससे मुझे पता रहेगा कि ये group किस लिए है keywords के under हम उन सभी search term को define करेंगे जिन के लिए हमारा add दिखना चाहिए I hope आपको सब समझ में आ रहा होगा keyword ढूणने के लिए हम यहां seat keyword के तौर पर main keyword को डाल सकते हैं मैं यहां पर type करूँगा responsive website development इसके बाद मैं gate keyword पर click करूँगा फिर google मुझे ये सारे keyword देगा जो उसे लगता है कि इस से related हो second step में मैं सभी keyword को देखूँगा और अगर मुझे लगता है कि इन में से कुछ keyword का search intent अलग है तो मैं उन्हें delete कर दूँगा जी हाँ आपने पिलकुल सही सुना दोस्तों and example के लिए Udemy responsive web design ऐसे search keyword नहीं है जो मेरे लिए कस्टमर बनाएगा क्योंकि Udemy एक course platform है और जो लोग इसे type करेंगे वो कोई course ढूंड रहे होंगे कि एक responsive website कैसे बनानी है और freelancers को नहीं ढूंड रहे होंगे अब मैंने अपने हिसाब से keywords निकाल ली हैं जो मुझे ठीक लगते हैं जिनको use करके लोग कोई ऐसा इंसान ढूंड लेंगे जो एक responsive website बना सके और मैं ऐसाइट से यहीं offer कर रहा हूँ अब मैं अपने सारे keywords को copy कर लूंगा और फिर keyword match type tool नम की एक site पर जाऊंगा हम इने यहाँ paste करेंगे हम right side पर जाएंगे और phrase match और exact match option लेंगे जी हाँ आपने पिलकुल सही सुना दोस्तों इसके बाद create keyword list पर click करेंगे यहाँ पर हम उन सभी को copy करेंगे और फिर अपने google ad account पर वापस जाएंगे और उनने paste करेंगे अभी मैंने अपने keywords के आसपास bracket और quotation mark लगा दिये हैं जो अलग-अलग match type को represent करते हैं I hope आपको सब समझ में आ रहा होगा तो जब भी आप अपने keyword पो bracket लगाएं इसका मतलब यही है कि आपका add तब ही दिखेगा जब लोग वही exact keyword टाइप करेंगे या कोई ऐसी चीज जिसका मतलब सेम है अगर आप अपने keyword में quotation marks लगाएंगे इसका मतलब यह है कि आपका add तब भी दिखेगा जब लोग किसी तरह के phrase के साथ उस keyword को type करेंगे example के लिए अगर कोई type करता है I am looking for a responsive website development company तो आपका add दिख जाएगा abroad match भी use कर सकते हैं इसमें आप अपने keyword के आसपास कुछ नहीं add करेंगे लेकिन मैं इसे recommend नहीं करता हूँ वरना आपका add हर related चीज के लिए दिखने लगेगा इसलिए मैं यहाँ पर उसे delete कर दूँगा I hope आपको सब समझ में आ रहा होगा अब हमने अपना पहला add group कर लिया है अगर आप चाहें तो आप और भी add group बना सकते हैं आप यहाँ पर add new add group पर जाएंगे और फिर दूसरे के लिए आपका intention कुछ अलग हो सकता है हम ऐसे लोग को target कर सकते हैं जो एक restaurant के लिए website ढून रहे हो तो हम इस group के नाम में टालेंगे website plus restaurant और फिर वही पूरा process करेंगे जो हमने पहले किया था और दोस्तों टाइम की वज़ा से मैं इस add group को छोड़ दे रहा हूँ और हम save and continue पर click करके अगले step पर चलते हैं और दोस्तों अब हम हर single add group के लिए add create कर सकते हैं यहां top पर आप देख सकते हैं कि आप किस add group के लिए add create कर रहे हैं दूसरी लाइन में Google की तरफ से कुछ टिप्स हैं आपको इन पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है preview के अंडर आप देख सकते हैं कि आपकी add mobile और desktop पर कैसी दिखेगे और मैं पता दूँ यहां left side पर हम अपने add की सारी detail डालेंगे और final URL के अंडर आप उस website को डालेंगे जिस पर add पर click करने के बाद आप लोगों को भेजना चाहते हैं यह वो product या service होगा जोसे आप advertise कर रहे हैं display path के अंडर आप वो path टाइप करेंगे जो add पर visible होगा यहां की website का actual URL नहीं होगा जी हां आपने पिलकुल सही सुना दोस्तों display path के लिए मैं recommend करता हूँ कि आप कुछ keyword यूज करें जो आपने specific add group के लिए टाले होँ साथ ही मैं आपको बता दूँ यहां पर मैंने 4-5 headline डाली है जो यह describe करती है कि मैं क्या offer कर रहा हूँ मैंने कुछ objection या pen point भी डाले हैं जो इस service को ढूडने वाले लोग के हो सकते हैं फिर कुछ headlines के लिए आप Google को बता सकते हैं कि यह केवल तीसरी position पर दिखना चाहिए एक्जेंपल के लिए 100% money back guarantee के लिए मैं नहीं चाहता हूँ कि Google इसे पहली position पर दिखाए क्योंकि वहां मैं explain करूँगा कि मेरा product या service क्या है यहां पर मैं headline के पगल वाली pin icon पर चाहूँगा और फिर show only in third position पर click करूँगा इसके बाद Google इस headline को केवल तीसरी position पर दिखाएगा इसके बाद add description पर चलते हैं add description के लिए आपको बहुत स्यादा सोचने की जरूरत नहीं है जात और लोग description पढ़ते भी नहीं है वो केवल उस पर नज़र डालते हैं मैं recommend करता हूँ कि जितना हो सके उतने character use करें ताकि आपका add ज्यादा ज्यादा बढ़ा हो कुछ keywords और numbers य्यूज करें क्योंकि लोग इनकी तरफ थोड़ा आकर्शित होते हैं इससे आपका click through rate भी पढ़ सकता है अब हमने पहला add group setup कर लिया है हम यही चीज बाकी add groups के लिए भी कर सकते हैं इस example में मैंने केवल add group ही create किया है तो हम save and interview पर click करेंगे जी हाँ सही सुना आपने यहाँ पर यहाँ पर payment information एंटर करने के बाद Google आपकी add को review करेगा और अगर यह approve हो जाती है तो आपका campaign ready to go होगा आगे आप Google Ads के बारे में और जानना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं कि ज़्यादा ज़्यादा customer के लिए कम से कम कैसे pay करें तो आप इस video को देखे यह मेरा Google Ads का complete और in-depth video है जिसमें मैं कई सारे tips और tricks शेयर करता हूँ और like और subscribe करना ना भूले अगली वीडियो में मिलते हैं अभी के लिए बाबाई टेक केर